नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग इस वीडियो में एक ऐसे चीनी यात्री के बारे में जानेंगे जो बासठ साल की उम्र में हज़ारों किलोमीटर की यात्रा करके चीन से भारत की ओर घूमने आए, जिनका नाम था फ़ाह्यान। फ़ाह्यान चीन से भारत की ओर या भारत में पर्यटन के लिए या यात्रा करने के लिए पहले यात्री थे जो आए थे। फ़ाह्यान का जन्म तीन सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था। चीन के एक जगह है चीन में जिसका नाम था Wu-Wang, इस स्थान पर हुआ था। फ़ाह्यान को बचपन में ही उनके पिता ने शिक्षा के लिए मठ भेज दिया था। मठ के शांत वातावरण में उन्होंने कई वर्षों तक धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन किया। जब वे धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन कर रहे थे तब उन्होंने देखा कि बौद्ध धर्म की एक महत्वपूर्ण ग्रंथ जिसे विनय पिटक कहा जाता है वो काफ़ी बेकार हालत में थी। आपको मैं बता दूं विनय पिटक के बारे में कि ये बौद्ध साहित्यों में एक अनमोल स्थान रखता है। विनय पिटक, त्रिपिटक आपने नाम सुने ही होंगे, किताबों के नाम हैं, ग्रंथों के नाम हैं जो बौद्ध धर्म में काफ़ी विशेष स्थान रखते हैं। तो ये, अ, फ़ाह्यान ने इन्हें बहुत ही बेकार हालत में देखा, जिससे फ़ाह्यान की काफ़ी दुखी हुए। जब उन्होंने सोचा कि विनय पिटक लेने और बौद्ध धर्म के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए उन्हें भारत जाना होगा, क्योंकि उन्हें पता था कि बौद्ध धर्म का जो विकास था, जो प्रारंभ था, वो भारत में ही हुआ था। हमारे बुद्ध जो है ये भारत में ही पैदा हुए थे, तो उन्हें ये चीज़ पता थी। फ़ाह्यान के कई मित्र थे, जिनमें से उनके साथ चार दोस्त थे जो उनके साथ भारत के सफ़र के लिए चले। एक थे Hui-Ching और एक थे Tacheng, फिर Hui-Ming और Huawei. यही सब चारों लोग फ़ाह्यान के साथ भारत की यात्रा पर निकले। फ़ाह्यान की भारत यात्रा का उद्देश्य बौद्ध हस्तलिपि, बौद्ध के बारे में खोजना और कई ग्रंथों के बारे में जानने की इच्छा थी, इसीलिए वो भारत की यात्रा पर निकले थे। फ़ाह्यान उन्हीं स्थानों पर भ्रमण के लिए गए जो बौद्ध धर्म से संबंधित थे। फिर फ़ाह्यान अपने चार दोस्तों के साथ China से तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में कसगर पहुँचे। फिर कोहटन से उत्तरी भारत पहुँचे। यहाँ से इन्हें पैदल ही हिमालय पार करना था, जो सबसे बड़ी चुनौती थी। हिमालय की कठिन चढ़ाई और तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस से भी नीचे, ऐसी स्थिति में फ़ाह्यान के एक दोस्त की हालत बहुत गंभीर हो गई थी और अंत में फ़ाह्यान ने उसे खो दिया, यानी उनकी मृत्यु हो गई थी। हिमालय पार करके वो विनय पिटक की खोज में एक स्थान से दूसरे स्थान पर भटकने लगे। प्राचीन काल में कला, नीति, सभ्यता, संस्कृति के क्षेत्र में भारत की ख्याति विदेश में फैल चुकी थी और यही कारण है कि भारत में हमेशा ही विदेशियों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ था और बौद्ध धर्म भारत से ही चीन गया था। इसलिए फ़ाह्यान भारत बौद्ध धर्म के आधारभूत ग्रंथ को ढूंढने के लिए आए।
और फ़ाह्यान पहले चीनी यात्री थे, जैसा कि मैंने बताया, जो भारत अपनी यात्रा के लिए आए थे। हिमालय पार करके वे पहले पश्चिम में taxila और पुरुषपुर गए, फिर वहाँ से दोआब की ओर यात्रा शुरू की और मथुरा पहुँचे। फिर वहाँ से साकेत, श्रावस्ती, कुशीनगर और वैशाली होते हुए पाटलिपुत्र पहुँचे। वहाँ सम्राट अशोक के महल को देखकर वे बहुत अचंभित हो गए थे और उन्होंने कहा है कि ऐसा लग रहा है कि जैसे ये महल स्वयं देवताओं ने बनाया है। ये बात उन्होंने अपनी बुक में लिखी है। फ़ाह्यान ने पाटलिपुत्र में तीन साल बिताए और उस दौरान उन्होंने संस्कृत भाषा सीखी और विनय पिटक का चीनी भाषा में अनुवाद भी किया। फ़ाह्यान ने भारत में लगभग बारह वर्ष बिताए थे, जिसमें छः वर्ष यात्रा में और छः वर्ष अध्यवास में बिताए थे। अपनी पूरी यात्रा का विवरण फ़ाह्यान ने बहुत अच्छे से किया है। फ़ाह्यान की यात्रा के समय भारत में गुप्त वंश राज चल रहा था, गुप्तों का शासन चल रहा था। आप समझ सकते हैं मगध एम्पायर में जब चंद्रगुप्त मौर्य थे, मौर्य का शासन समाप्त हुआ, उसके बाद शुंग वंश आए, फिर उसके बाद गुप्त वंश आए। उसी दौरान चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में ही फ़ाह्यान आए थे। और इस वक्त जब भारत में गुप्त वंश राज चल रहा था, उस वक्त चीन में जिन राजवंश का शासन था। 414 ईस्वी में उन्होंने अपनी यात्रा पर एक किताब लिखी जिसका नाम था बौद्ध राज्यों का अभिलेख। अपनी किताब में चीन के रेशम मार्ग के बारे में भी लिखा। फिर हिमालय के दुर्गम रास्तों को पार करके जब वो भारत में पहुँचे तो 4000 बौद्ध भिक्षुओं से मिले और आगे विनय पिटक की तलाश में चौदह बड़े मठों में गए। फ़ाह्यान ने अपनी बुक में लिखा है कि यहाँ पर उस वक्त मठों में सबसे बड़ा मठ हुआ करता था गोमती विहार, जो काफ़ी प्रसिद्ध था, जिसमें करीब तीन हज़ार महायान धर्म के समर्थक रहते थे। आपको पता होगा कि बाद में बौद्ध धर्म दो शाखाओं में बट गया था, हीनयान और महायान। तो उसी का महायान धर्म को समर्थन करने वाले तीन हज़ार महायान धर्म के समर्थक यहाँ रहते थे। गोमती विहार के पास ही एक दूसरा विहार था जो करीब ढाई सौ फीट ऊंचा था, जिसमें सोना, चांदी और अनेक धातुओं का प्रयोग किया गया था। आगे चलते हुए फ़ाह्यान पुष्कलावती पहुंचे, जहां पर फ़ाह्यान ने हीनयान संप्रदाय के लोगों को देखा। बाद ऐसा माना जाता है कि यहाँ बोधिसत्व ने अपनी आंखें किसी और को दान की थी। फ़ाह्यान ने यहाँ पर सोने और चांदी से जड़ित स्तूप के होने की बात भी बताई है। पुष्प कलावती के बाद फ़ाह्यान taxila पहुँचे। चीनी स्रोतों का मानना है कि बोधिसत्व ने यहाँ पर अपने सिर को काटकर किसी व्यक्ति को दान कर दिया था, इसलिए चीनी लोग taxila का अर्थ कटा सिर से समझते हैं। तो यहाँ पर भी बहुमूल्य धातुओं से बने स्तूप होने का वर्णन किया है फ़ाह्यान ने। आगे चलते हुए फ़ाह्यान ने कनिष्क द्वारा बनवाए गए 400 फीट ऊंचे स्तूप को उसने देखा जो बहुत सुंदर था। फ़ाह्यान अपने सफ़र में आगे चलते हुए नगर दे पहुंचा, जहां के एक स्तूप में बुद्ध के सिर की हड्डी के गड़े होने का साक्ष्य बताते हैं।
मथुरा पहुंचकर फ़ाह्यान ने यमुना नदी के किनारे बने बीस मठों के दर्शन भी किए। आगे फ़ाह्यान मध्य प्रदेश की यात्रा की ओर इसकी सर्वाधिक प्रशंसा की है। यात्रा के अगले क्रम में फ़ाह्यान साकेत और फिर श्रावस्ती पहुँचे। वहाँ पर फ़ाह्यान ने जेतवन देखा, जिसे उसने सुवर्ण उपवन कहा है। इसके बाद कपिलवस्तु, कुशीनगर और वैशाली से होते हुए पाटलिपुत्र पहुँचे। पाटलिपुत्र को फ़ाह्यान ने भारत का सर्वश्रेष्ठ नगर बताया है। पाटलिपुत्र में उसने हीनयान और महायान दोनों के मठ देखे। फ़ाह्यान अपनी यात्रा में श्रीलंका और जावा द्वीप भी गए थे, जिसका वर्णन उनकी किताब में मिलता है। फ़ाह्यान ने अपने बुक में और भी अच्छी बातें लिखी हैं। भारत के परिप्रेक्ष्य में फ़ाह्यान के अनुसार उस समय भारत की जनता बहुत ही सुखी थी, कर का भार बहुत कम था, शारीरिक दंड और मृत्यु दंड का प्रचलन बिल्कुल नहीं था। गुप्त काल के राजवंश की आर्थिक दशा के बारे में फ़ाह्यान ने लिखा है कि इस समय भारत का व्यापार उन्नत दशा में था और बड़े-बड़े जहाज़ों से व्यापार करने का भी वर्णन किया है फ़ाह्यान ने। और ये भी बताया है कि भारतीय सम्राट विद्वानों और कलाकारों का संरक्षण करते थे। फ़ाह्यान अपने देश चीन वापस लौटते समय बड़े से जहाज पर बैठकर गए थे। फ़ाह्यान ने अपनी पूरी यात्रा पैदल ही की थी और जब वे वापस अपने देश चीन लौटे थे तब उनकी उम्र सतहत्तर वर्ष की हो गई थी। और जब वे चीन चले गए थे तो उसके बाद लगभग 422 ईस्वी में फ़ाह्यान की मृत्यु हो गई थी, जो China में ही हुई थी। तो ये थी जानकारी फ़ाह्यान के बारे में, जो एक चीनी यात्री थे जो सबसे पहले चीन से भारत की ओर यात्रा करने आए थे। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.